क्या आप भी कच्चा प्यास खाते हैं अगर नहीं खाते तो आज के बाद जरूर खाएंगे प्यास काटते वक्त आपकी आँखों से आसू तो आते होंगे लेकिन इसको खाने के फायदे भी बहुत हैं चाहे कच्चा हो या पका हुआ प्यास दोनों ही फॉर्म्स में सेहत के लिए बहुत बढ़िया होता है लेकिन कच्चा प्यास खाने के जादा फायदे हैं सिर्फ कच्चा प्यास खाने से ही आप कौन-कौन सी बिमारियों से बच सकते हैं, वो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, इसलिए इस वीडियो को end तक जरूर देखें, और अगर ये वीडियो आपके मतलब का है, तो नीचे like बटन भी जरूर दबाएं, तो की सफाई हो जाती है, जिससे कब्स दूर होता है, जो लोग सुबा एक बार में फ्रेश नहीं हो पाते, उन्हें रात में खाने के साथ कच्चे प्यास का सालिट खाना चाहिए, ये नुसका कब्स को दूर करने में काफी लाबदायक साबित होता है, ब्लीडिंग की समस्या स की आप हर दिन अच्छे से कच्चा प्यास खाएं, जिससे ना तो आपको लू लगेगी और ना ही आपकी नकसीर फूटेगी, यही नहीं अगर आपके दातों से भी खून निकलता है, तो आप कच्चे प्यास को गरम करके अपने दातों के नीचे तीन से चार मिनट दबा के रखें, इससे आपको जल्दी फरक लगेगा, गले की खराश मिटाएं, अगर आप भी उन लोगों में से हैं जिनका गला अक्सर खराब रहता है, या फिर सर्दी जुकाम खासी से आप परिशान रहते हैं, तो जान लीजे यह असान सा नुसका, आपको कच्चे प्यास का र कच्चे प्यास में सलफर की मांतरा काफी अधिक होती है, ये कैंसर सेल्स बढ़ने नहीं देता, कैंसर पेशिंस को प्यास खाने से उसके ट्रीटमें में बहुत मदद मिलती है, अगर आप शुरू से ही कच्चे प्यास खाते आ रहे हैं, तो पेट, ब्रेस, फेफडे और प कारण होता है, उसमें पाया जाने वाला सलफर जो नाक के जरीए शरीर में एंटर करता है, सलफर में एक तेल पाया जाता है, जो अनीमिया से आपके शरीर को बचाने में मदद करता है, और अगर आप अनीमिया से पीडित हो गए हैं, तो उसे ठीक करने में सहायक साबित होत अगर आपका कोलेस्ट्रॉल हमेशा ही बढ़ा हुआ रहता है और आप उसको कम करने में असमर्थ रहते हैं तो आपको जरूरत है कच्छे प्यास खाने की कच्छे प्यास में अमीनो एसिड और मिथाइल सेलफाइट पाया जाता है यह सभी तत्व खराब कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं और गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाते हैं तो कच्छे प्यास खाने से आप कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की परिशानी से निजात पा सकेंगे कच्छा प्यास आपके दिल के लिए बुहत ही फायदे मन्द होता है बहुत से लोग ये बात नहीं जानते कि प्यास ना खाने वालों की तुलना में प्यास खाने वालों की सेहत जादा अच्छी रहती है साथ ही आपको ये भी मैं बता दूँ कि अगर आप diabetes के शिकार हैं तो कच्चे प्यास खाने से आपके शिरीर में insulin पैदा होता है इसलिए कच्चा प्यास diabetes के रोगयों के लिए भी बहुत बड़ी आमाना जाता है कुछ लोग कच्चे प्यास इसलिए भी नहीं खाते क्योंकि उन्हें इसका टेस्ट नहीं पसंद होता तो उन लोगों के लिए एक आसान सा टिप है आप कच्चे प्यास की एक healthy चटनी बना कर भी खा सकते हैं जिसमें तेल और मसाले बहुत ही कम हो तो जैसे भी खाईए कच्चे प्यास जरूर खाईए तो कैसी लगी आपको हमारी आज की एक वीडियो हमें कॉमेंस में जरूर बताएं अगर आप भी आज तक हमेशा कच्चा प्यास खाते आई हैं तो किस तरह से खाते आई हैं ये भी जरूर शेयर करें